जै जोहार हम अर्च तीजगर देख रहा है आप आपके साथ मैं हूँ ललित प्रुजापती शुरुआत करेंगे महतारी वंदन योजना से जुड़ी बड़ी खबर और खुशी देने वाली खबर जांजगीर चापा में डेपीटी सेम अरुन साब ने कहा है कि महतारी वंदन योजना की राशी जारी होगी आठ मार्च को खाते में पैसे आएंगे बार-बारी सवाल उठाए जा रहे थे महतारी वंदन का लाब कपसे मिलेगा महतारी वंदन योजना का लाब आठ मार्च से मिलना शुरू हो जाएगा आठ मार्च को सीधे जो पात्र हित्गराही महिलाएं हैं उनके खाते में पैसे आएंगे हजार रुपए तो महतारी वंदन योजना मोदी की गैरेंटी में से एक महतापूर्ण गैरेंटी माना यह जा रहा है कि मास्टर स्चोक साबित हुई है महतारी वंदन योजना और अब इसे लेकर जो तमाम बीजेपी के कारिकरता है वो फॉर्म भी लगातार भरवा रहे थे फॉर्म की स्कूटनी के बाद जो पात्र हित्गराही होंगे उन्हें महतारी बंदन यूजना की राशी जारी की जाएगी जांजगीर चापा में डेपूटी सीम ने ये बड़ा बयान दिया है उन्होंने का है कि 8 मार्च को खाते में पैसे आ जाएगे महतारी बंदन यूजना की राशी जारी हो जाएगी हजार रुपे प्रतिमाह पात्र महिलाओं को मिलने है 21 साल से जादा उम्र की जो महिलाए हैं उन्हें महतारी बंदन यूजना का लाब मिलेगा हलके उसके क्राइटेरिया है जो उस क्राइटेरिया में फिट बैठेगा उसे योजना कलाब मिलेगा महतारी बंदन योजना कलाब आठ मार्च से आठ मार्च को खाते में राशी आएगी डेपिटी सेम अरुन साव ने ये बड़ा बयान दिया है जांजगीर चापा में कि आठ मार्च को सीधे खाते में पैसे आएगे महतारी वंदन योजना की राशी जारी होगी तो महतारी वंदन योजना से जुड़ा बड़ा अपडेट आपको बता दें जान्दगीर चापा में डेपिटी सेम अरुन साओ का बयान आया महतारी वंदन योजना की राशी जारी होगी 8 मार्च को सीधे जो पात्र हित्गराही हैं उनके खाते में पैसे आएंगे इधर विधान सभा में साधराम यादव हत्याकान की गूंज रही CBI जाच की मांग को लिकर सदन में जूरदार हंगामा हुआ सत्तापक्ष और विपक्ष में तीखी नोग जोग भी हुई कॉंग्रस के विधायकों ने नारे बाजी की और इसके बाद उन्हें निलंबित कर दिया गया पूर मुख्यमंत्री भुपेश बगिल ने आरूप लगाया साधराम यादव हत्या मामले की सही जांच नहीं की गई पिड़ित परिवार को उच्चत मुआवजा नहीं मिला है स्पीकर डॉक्टर रमन सिंग ने कहा कि ग्रेमंत्री ने कल ही सदन में सपष्ट जवाब दे दिया है बुपेश बगिल ने कहा ये गमीर मामला है सीबी आई जांच की गोष्टना की जानी चाहिए साधराम यादो के हत्या को लेकर कबीर जाम का ये पूरा मामला है यानि कवरधा और रैली भी निकाली गई थी आरूपियों को फांसी देने के मांग की गई थी च्छे लोग इस मामले में गिरफ़तार किये गए थे 24 जनवरी के आसपास का ये पूरा खटनकरम था चरवाहा साधराम यादो 5 से 6 आरूपियों के इस मामले में पूरे गिरफ़तार हुए थे कवरधा का ये घटनकरम है 6 आरूपियों में अब तक गिरफ़तार हुए है शेख रफीक उर्फ रिंकू ये आखरी गिरफ़तार इस मामले में लालपुर कला गाओं के ग्रामिनों और यादो समाज के लोगों ने वाकादेस के लिए रही निकाली थी आकाश हमारे सहुगी हमारे साथ जुड़े हुए है आकाश क्या कुछ अपडेट विधान सभा में साधराम यादो हत्याकाइड का मामला उठा दरसल उसकी हत्या विशेश समदाय के लोगों द्वारा कर दी गई थी और लगातार इसको लेकर विरोध हो रहे थे अब ये व कंत्री का बयान पहले भी आ चुका था कि जो भी दोसियों पर जो भी कारवाई होगी कानून के दायरे में होगा और पहली बार उन्होंने ये भी कहा है कि का आतंगवादी गतिविधियों के तहट भी मामला दर्ज किया गया जो था चछतिस गर में पहली बार हुआ है ऐसे कि सभी विधायक जो थे विधान सभा परिशर के बाहर लगातार पदसन करते रहे नारे बाजी भी करते रहे तो इस तरीके से तमाम विरोध के बीच दोसी को सजा देने की मांग जो है वो लगातार उत्ती नजराईगी चली बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस तमाम जानकारी के लिए और 36 गर के दोरे पर है के इंद्री ग्रिह मंत्री हमें शाह कॉंडा गाउं में क्लस्टर प्रभारियों की क्लास उन्होंने आज ली है कारेकरताओं को जीत का मंत्र दिया, बैठा के बाद अजया चंद्राकर का बयान भी सामने आया लोग़स भाज چुनाओं में चुनाती पर बयान उन्होंने दिया कि कॉंगरस बीजेपी के लिए किसी तरह की कोई चुनाती नहीं है यह अजया चंद्राकर कह रहे है कि अपने आप में बैठा को बहुत गंभी बनाती है लोगसभा की द्रिष्टी से यह संभव है कि बस्तर का इलेक्षन पहले राउंड में हो जाए जैसा पिछली लोगसभा में उगवा था तो आज अमिश्या जी ने बस्तर से हमारे बस्तर कलस्तर में तीन लोगसभा है महास पूर मंत्री की पत्नी पर बड़ा आरूप लगा है शिव डहरिया की पत्नी इन पर आरूप लगा है कि सामुदाइक भवन पर इन्हों ने कब्जा कर लिया नगर निगम की बैठक के दारान यह मामला उठाया निगम में नेता प्रतिपक्ष ने मामला उठाया उनका कहना है कि पूर मंत्री शिव डहरिया की पत्नी ने सामुदाइक भवन पर कब्जा कर लिया है सामुदाइक भवन पर कब्जे का आरूप नगर निगम की बैठक के दारान जुनीता प्रतिपक्ष निगम उन्होंने यह बड़ा आरूप लगाया है कि शिव डहरिया की पत्नी ने सामुदाइक भवन पर कब्जा कर लिया है सामुदाइक भवन सामाजे का कारियों के लिए सभी के लिए होता है उस पर कब्जे का आरूप लगा है नगर निगम की बैठक में यह मामला उठा है रायपूर आपको लिए चलेंगे सहयोगी ममता इस वक्त हमारे साथ जुड़ी हुई है ममता से बाचीत करेंगे ममता शिव डहरिया की पत्नी पर गंभीर आरूप क्या कुछ अपडेट कि पहले आपको वो पीछे एक व्यू दिखाया जहां पर आपको पेड़ दीख रहे होंगे वो सामुदाइक भवन है जिसको सामाजिक उप्योग के लिए यानि कि या सारजिदिक उप्योग के लिए जो बनाया गया था उसका इनाउग्रेशन किया था तो उस पर एंजियो जो है वो शकुन डहरिया चलाती इसका आरोप लगाया गया और इसके साथ यह जराज्टिय सद्भावना सदन है यह दूसरा भवन है यानि कि और यह जो बना हुआ है चूकि यह पूरी सोसाइटी है उनके लिए और एक प्रावधान नहीं बनता है कि कोई जो सामाजी का सामुदाइक भवन बनाया जाया है उस पर जो है इस तरीके से किसी नीजी एंजियो को दिया जाए तो यह हम दूसरे जो मकान है उसके जरी हम आपको उपर से पूरा व्यू दिखाते है कि कितनी जो जमीन है उस पर कबज़ा किया गया यानि कि यह खा जा रहे कि यह जो पूरी जमीन है वो EWS के लिए आबंडित की गई है लेकिन EWS के ल आपको और यह देखे कि किस तरीके से पूरी जो जगह है उस पर आरोप लगा है कि यह घेरा गया है और यहां पर आप देख सकते हैं कि लाल बत्ती गाड़ी भी खड़ी है और पूरा गार्डन बनाया गया है तो सवाल इस बात को लेकर चुकि नगरी प्रशासन मंत्री थे इसले भी और यह मामला गंबीर हो जाता है यह जो आरोप लगे हैं कि इस जमीन पर जो है वो कहा जा रहा है कि ऐसे आरोप लग रहे हैं कि EWS मकान बनने थे लेकिन जहां पर इस तरीके से जो है एक भवन बना दियेगा उस भवन में आप देख सकते कि किस तरीके जो सुवि निगम में जबर्दस्त हंगामा हुआ है और यह कहा जाता है कि इसको लेकर पहले भी शिकायते की गई थी सुसाइटी के जो लोग है उन्होंने शिकायते की गई थी लेकिन इस पर कुछ भी नहीं किया गया सवाल इस बात को लेकर है कि अगर सामुदाइक भवन बनता है तो किया जो दाइक भवन जो वह किसी शादी के लिए तेर्वी के लिए बर्ड़े के लिए ऐसे लोग जो मिनीमम का रूपियों में आप तो सजय अपना अपने जो तुमाम गुट्साहों बनाना चाहते हैं यह जरूरत का जो जो भी कार्ग्रम है वो निप्टाना चाहते हैं उनके लिए बनाया जाता है सरकारी भवन जुए नगरनिगम का ये भवन बनाया गया तो उसको कैसे एक NGO को संचालीट करने के लिए दिय कि जो सिक्योर्टी है में जो थे उन्होंने कहा कि डेहरिया मैडम जो है उनका दबतर है तो वो कैसे किसी को आबंडित कर दिया गया और यहीं सवाल उठाए गया कि ऐसा कौन सा प्रावधान था महापौर अब कह रहे हैं कि इसकी जाज कराई जाएगी तो जाज आप जो है व कुद्दों को भुनाने में महारत है बीजेपी की ममता बिल्कुल देखे कल लगण निगम का बजट पेश होना था उसके पहले हंगामा किया गया पीछे भी अब हम देखेंगे सामुदाइक भवन जो है उसमें ताला लगा दिया गया है लेकिन उसके भीतर कहा जा रहा है क कि दौम चुनाव सन्चालन के काम किये गया और कोई भी सामाजिक आजिक कारे जो है वो नहीं किया गया एक बी फाइव स्टार उट जैसे सुईधाय दी गई है बहेंगे सोफे महेंगे आलमारियां और जो सामान है तो यह जो है इसलिए भी दिया गया ऐसे आरोप लग रहे हैं क्योंकि शकुन डेहरिया जो है जो शीव डेहरिया की पतनी है वह वहाँ पी उस NGO के संचाली का रही है तो प देखने वाली बात है कि जाच में किस तरह से आता है हमने शीव डेहरिया से भी कोशिश की कि हम उनसे मिले तो यह भी कहा जा रहा है कि जब उस समय इसलिए नहीं कुछ हुआ कि सहीं ब्लेको डर का वाली बात इस तरह के बात जो है वह बीजेपी कह रही है लेकिन अब पर वो पहुंच चुके हैं केंद्रिय ग्रह मंत्रिया मिश्चाहह चातीज गल के दौरे पर है कोंड़ा गाओं में वो सभा ले चुके है और आप जांजगीर चापा में एक जन्सभा को संबोधित करने का उनका कारिक्रम है सभास्थल पर पहुँच रहे है केंद्रिय ग्रेमंत्रिय अमिश्चाह लगातार उनके साथ है 36 गढ़ पीज़पी के प्रभारी ओम माथुर मिशन 36 गढ़ पर हैं अमिश्चाह किरन सिंग देव नजर आ रहे है संग्ठन की तरफ से मुख्य मंत्रि विश्चु देव साई लगातार साथ में है डेप्यटी सीम विजय शर्मा भी मंच पर नजर आए जांजगीर हाई स्कूल महिपूरा आयोजन और अब यहां पहुंच रहे हैं के इंद्री ग्रह मंत्रिया मिश्चाह मिशन च्छाथीजगर्ण च्छाथीजगर्ण के लोग सबसीटों की बात कर ली जाए कुल 11 लोग सबसी इन में से दो कॉंग्रेस के पास है जबके नौ बीजेपी के पास है यह स्थित्यां तब है जबके पिछले लोग सबाचुनाव तो दारान प्रचंड बहुमत की सरक सब्सक्राइर कॉंग्रेस की बनी थी और अब जबके स्थित्यां बदल गई है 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 मुख्यमंत्री विश्णुदेव साय डेपीटी से मरूल साओ विजय शर्मा डेपीटी से एम ग्रेव विभाद के भी जिम्मदारी किरण सिंग देव वो भी मंच पर नजार आ रहे है हम सब का सोभाग यह है कि माननी अमीद साजी हमारे बीच में है हम जाजगीर से यह तस्वीरे इस वक्त आप सीधे देख रहे हैं अब इनंदन करते हैं और आप सब को संबोधित करने के लिए भारतिया जनसा पाल्टी के प्रदेश सज्याथ फिर किरन डेव जी को मैं साधर आमंतित करता हूं इस सभा को संबोधित करें किरन डेव एक बार